आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ सभी का। हमारा क्वेश्चन दे रखा है, एक मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक है, ओके। पूछ रहे कौन सा कथन सत्य नहीं है। इसके लिए दोस्तों हमारे पास चार ऑप्शन दे रखे हैं, option number one, option number two, option number three, option number four. ठीक है, हमारे पास चार ऑप्शन दे रखे हैं। अब हमें यहाँ पे बारह बारी से देखना है कि हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं, मैंने मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का चित्र ले रखा है। किसका? मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का हमने यहाँ पे देखो चित्र ले रखा है। ठीक है, ओके। दोस्तों मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड जो है ये, इसका मतलब ये है कि ये मतलब इसके मतलब सापेक्ष हम किसी भी इलेक्ट्रोड का विभव ज्ञात कर सकते हैं, इसी वजह से इसका यूज किया जाता है। ठीक, अब देखो यहाँ पे हम basic basic चीजों की कुछ बात कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है। अब यहाँ पे है क्या कि देखो जो है वैज्ञानिकों द्वारा मोलर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को मानक इलेक्ट्रोड माना गया। क्या माना गया कि मोलर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को किसको, मोलर, ठीक, मोलर हाइड्रोजन, ठीक, मोलर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ठीक, मोलर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को क्या माना गया, मोलर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को उन्होंने माना क्या, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। क्या माना, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ठीक, मानक हाइड्रोजन, ठीक, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो अब ये मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को आप basic एकदम ध्यान देते हुए चलिएगा, सब चीजें आपकी क्लियर होती हुई देखेंगे आपको इस क्वेश्चन में। मैं इस क्वेश्चन में काफी जानकारी देने वाला हूं मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से, ठीक है, ओके। अब देखो मानक हाइड्रोजन, अब क्या होता है, सभी धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव के सापेक्ष मापे जाते हैं। आप इस चीज को याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसको नोट करके लिख लीजिएगा। कभी कभी जो है आपका जो है पूछ दिया जाता है basic जो है, ठीक है, ये पूछ जाता है क्या। मैं जो लाइन लिख रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। मैं क्या लिख रहा हूँ कि सभी धातुओं के, क्या, सभी, ठीक, सभी धातुओं, ठीक, सभी धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव, सभी धातुओं के मानक, ठीक, मानक इलेक्ट्रोड, सभी धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव, सभी धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के सापेक्ष, क्या, हाइड्रोजन, ठीक, इलेक्ट्रोड के सापेक्ष मापे जाते हैं। हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के सापेक्ष, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के सापेक्ष मापे जाते, ठीक, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के सापेक्ष मापे जाते हैं। इस लाइन को आप याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, मैंने इसको इंपॉर्टेंट डाल दिया है, ठीक है, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब देखो ये चीज हो गई। अब देखो यहाँ पे होता क्या है कि जैसे हमारा क्या टू एच प्लस, ठीक, प्लस टू इलेक्ट्रॉन, और ये हमारा क्या देता है, ये हमारा दे देता है क्या, टू इलेक्ट्रॉन, ये हमारा दे देता है एच टू, ठीक, ओके। और यहाँ पे इसका जो मानक इलेक्ट्रोड विभव आ जाता है वो कितना आता है, zero point zero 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 volt, आप कुछ भी लिख दो, ठीक है, ओके। अब हाइड्रोजन आयन क्या जलीय विलयन में, अब क्या इसका एक मोलर जैसे ले लिया गया। अब देखो यहाँ पे हम जो है समझते हैं चीजों को। अब मानक इलेक्ट्रोड की संरचना देखो यहाँ पे चित्र में प्रदर्शित की गई है, ये देखो, ठीक है, आप समझ सकते हो यहाँ पे, ठीक है। मानक इलेक्ट्रोड मतलब मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बनाने के लिए एक मोलर हाइड्रोजन, ठीक, आयन सांद्रता H प्लस क्या लिया जाता है, देखो यहाँ पे दे रखा है, देखो एक मोलर H प्लस, ठीक है, बिल्कुल फिगर से भी आप देख पा रहे हो क्या दे, दे रखा है यहाँ पे, देखो ये दे रहा है कि नहीं, एक मोलर हाइड्रोजन आयन सांद्रता ली जाती है, क्या ली जाती है, एक मोलर हाइड्रोजन आयन सांद्रता, ठीक। हाइड्रोजन आयन सांद्रता मतलब देखो यहाँ पे मैं एक एक बारी बारी में बताता हुआ चल रहा हूँ, ये लिया जाता है, ठीक, कितना, एक मोलर लिया जाता है, ठीक है, एक मोलर लिया जाता है, ठीक, आयन सांद्रता का जलीय विलयन लिया जाता है, ओके, ठीक है, ओके। अब क्या होता है, जलीय विलयन में एक प्लेटिनम की प्लेट, ठीक है, क्या जलीय विलयन में एक प्लेटिनम की प्लेट जो है, प्लेट ब्लैक, प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी होती है, ठीक है। देखो प्लेटिनम धातु की प्लेट जिस पर प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी होती है। अब होता क्या है कि जलीय विलयन में एक प्लेटिनम की प्लेट, प्लेटिनम धातु की प्लेट जिस पर प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी होती है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि ये हमने आपको बताया ना कि ये जो हमारी ये ये है, ये हमारी क्या है, प्लेटिनम की एक प्लेटिनम धातु की प्लेट है। क्या है, प्लेटिनम। देखो मैं अब फिगर भी आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखो पहला पॉइंट ये था, दूसरा पॉइंट लिख ले रहा हूँ कि प्लेटिनम, ठीक, प्लेटिनम धातु की प्लेट होती है, प्लेटिनम धातु की प्लेट, ठीक, प्लेटिनम धातु की प्लेट होती है, ठीक, बिल्कुल, जिस पर क्या प्लेटिनम ब्लैक की परत, किसकी, प्लेटिनम, ठीक, क्या प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी होती है, प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी होती है, ठीक है, परत जमी होती है, ये चीज समझ रहे हो आप, बिल्कुल, प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी हुई होती है, ठीक है। अब होता क्या है कि अब इस जमी होती है, इसे क्या करते हैं हम सॉल्यूशन में, देखो ये देखो, इसे क्या करते हैं, इस विलयन में देखो लटका देते हैं, देखो लटका दिया गया ना, इस विलयन में हम लटका देते हैं, ठीक है। और होता है 25 डिग्री ताप पर एक एटीएम ताप पर हाइड्रोजन गैस विलयन में प्रवाहित की जाती है। अब देखो कहाँ से, ये देखो ये यहाँ से प्रवाहित की जाती है हाइड्रोजन गैस। देखो यहाँ पे दिखा रहे हैं ना कि हाइड्रोजन गैस एट एटॉमिक, देखो अब यहाँ पे देखो इंग्लिश में है लेकिन मैं हिंदी में लिख देता हूँ, किस पे, 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, किस पे 25 डिग्री सेंटीग्रेड और एक एटीएम दाब पर, ठीक है, एक एटीएम दाब पर हाइड्रोजन गैस प्रवाहित की जाती है। तो देखो हम तीसरा पॉइंट यहाँ भी लिखते हैं क्या क्या होता है यहाँ पे? 25 डिग्री सेंटीग्रेड और 25 डिग्री सेंटीग्रेड और एक एटीएम एक एटीएम दाब पर, एक एटीएम दाब पर, ठीक, क्या करते हैं? हाइड्रोजन गैस, ठीक H2 गैस को H2 गैस को, क्या H2 गैस को विलयन में प्रवाहित करते हैं। क्या H2 गैस को विलयन में H2 गैस को विलयन में, ठीक, क्या विलयन में प्रवाहित करते हैं, ठीक, बिल्कुल विलयन में प्रवाहित करते हैं। ये चीज आप समझ पा रहे हो? बिल्कुल। अब क्या होता है कि इस इलेक्ट्रोड का मानक अपचयन विभव स्वेच्छा से 0.0 माना गया। अब देखो यहाँ पे क्या है, इसका मानक अपचयन विभव स्वेच्छा से क्या माना गया, स्वेच्छा से कितना माना गया, स्वेच्छा से भैया माना गया इसका मानक अपचयन विभव कितना, plus minus zero point zero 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 volt माना गया, इतना माना गया, ठीक है, मानक अपचयन विभव इतना माना गया, आप ये समझ गए होंगे, ठीक, बिल्कुल। अब दोस्तों यहाँ पे देखो मैंने आपको चीजें बता दी कि एक आपका क्या होता है कि जो है आपका एक मोलर आयन का आपने जो एक हाइड्रोजन जो है का एक मोलर सोल्यूशन लिया आपने, उसमें क्या किया, प्लेटिनम धातु की जिस पर एक प्लेटिनम ब्लैक की परत जमी हुई होती है उसके इसको विलयन में लटका देते हैं, ठीक है, बिल्कुल। फिर क्या होता है कि उसमें ए पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड और एक एटीएम दाब पर उस पर हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करते हैं, ठीक है, इसी इसी सोल्यूशन में, ठीक है। तो होता है कि हमारा हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करने पर हम देखते हैं कि जो इलेक्ट्रोड के जो है सापेक्ष हमारा जो वो आता है, क्या इलेक्ट्रोड के सापेक्ष हमारा क्या आता है, जो हमारा उसका विभव आता है वो कितना 0.0 आता है, ठीक। अब हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन, अब देखो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को प्रदर्शित किस तरह से किया जाता है ये भी देख लो। इसको प्रदर्शित कर, किया करते हैं हम कैसे, देखो ऐसे PT ठीक H2 ठीक PT H2 गैस, ये भी कभी कभी पूछ देते हैं ना ऐसे, ठीक, ये हो गया, और H प्लस, ठीक, एक्वस सोल्यूशन, ये देखो ये दे दिया। अब हाइड्रोजन आयन गैस रेडॉक्स युग में H H प्लस से निरूपित करते हैं, रेडॉक्स युग में इसको कैसे निरूपित करते हैं, देखो ऐसे प्रदर्शित करते हैं, H प्लस से कहाँ जा रहा है ये H2, ठीक, तो इस तरह से एक इस तरह से एक इस तरह से इसे प्रदर्शित किया जाता है। तो देखो ये ये चीजें मैंने बेसिक बेसिक बता दी। अब यहाँ पे कह रहा है कि देखो कौन सा कथन इसका गलत है। अब कह रहे हैं कि कौन सा, देखो हाइड्रोजन का दाब एक एटीएम होता है, बिल्कुल ये ऑप्शन हमारा क्या है, मैंने आपको बताया पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड एक एटीएम दाब बिल्कुल करेक्ट है, मतलब ये हमारा कथन सत्य नहीं है। तो कौन सा कथन, ये तो सत्य है भाई, तो मतलब ये हमारे क्वेश्चन के हिसाब से ये हमारा ऑप्शन गलत होगा। अब करें हाइड्रोजन आयन सांद्रण एक मोलर लिया जाता है, तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे एक मोलर लिया जाता है, तो क्वेश्चन के हिसाब से ये भी हमारा कथन गलत है। अब कह रहे हैं ताप पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, बिल्कुल ताप पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, लेकिन हमारा कह रहे हैं कौन सा कथन सत्य नहीं है, इसी वजह से ये हमारा ऑप्शन गलत है। कह रहे हैं हाइड्रोजन गैस प्लेटिनम इलेक्ट्रोड पर अवशोषित नहीं होती, तो भैया ऐसा बिल्कुल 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 ये कथन हमारा क्या है, ये कथन हमारा गलत है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन गैस जो है आप प्रवाहित करते हो वो प्लेटिनम इलेक्ट्रोड पर उस पर जो प्लेटिनम ब्लैक की परत लगाई जाती है वो इसी वजह से लगाई जाता है कि वो H2 गैस को अपने ऊपर अवशोषित कर ले, ठीक है, इसी वजह से क्या है H2 गैस प्लेटिनम इलेक्ट्रोड पर अवशोषित नहीं होती, ये ऑप्शन हमारा गलत है और क्वेश्चन के हिसाब से ये हमारा ऑप्शन एकदम करेक्ट है, ठीक है, ओके। तो ये हमारा कथन क्या था, जो है हमारा कथन ये एकदम सही है क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक है। तो हम इसे हाईलाइट कर लेते हैं, ठीक है, ओके। और आप, मुझे लगता है कि आपको ये पूरा क्वेश्चन आराम से एकदम समझ में आया होगा, क्योंकि मैंने फिगर लेके हर एक एक चीज़ डिस्कस किया आपको, कैसे मानक इलेक्ट्रोड विभव को प्रदर्शित किया जाता है। ये देखो मैंने प्रदर्शित रिप्रेजेंटेशन का भी तरीका आपको बता दिया। रेडॉक्स युग्म में ऐसे देखो मैं लिख देता हूँ, ये किसमें, ये रेडॉक्स युग्म के लिए दिखाया जाता है, ठीक है, ओके। और यहाँ पे जब आप इलेक्ट्रोड या सेल के टर्म में लिखोगे, ये देखो ये सेल के टर्म में जब आप लिखोगे तब इसको ऐसे प्रदर्शित किया जाता है। तो मैं आशा करता हूँ पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।